नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। आज मैं आपको बताने वाला हूँ कि टॉयलेट का जो ट्रीटमेंट होता है, टॉयलेट का जो उपाय होता है, ये हम वीडियोस में देखते हैं कौन से कलर से करना है या कौन से मेटल स्ट्रिप से करना है, लेकिन ये करते वक्त इसमें एक बहुत बड़ी गलती लोग करते हैं। तो ये क्या गलती है और कौन से फैक्टर्स बहुत इम्पोर्टेंट है रेमेडी करने से पहले ध्यान में रखना, ये मैं आपको बताने वाला हूँ। ये जो चीज़ें हैं ये किसी भी दिशा में टॉयलेट हो गलत जगह पर, तो उसके लिए आप ये चीज़ें एप्लीकेबल कर सकते हैं। तो देखते हैं क्या है ये चीज़ें। नॉर्मली टॉयलेट के लिए जो रिकमेंडेड डायरेक्शन है वो दो जगह पर टॉयलेट बना सकते हैं। अब वो कौन सी जगह है जहाँ पर टॉयलेट बना सकते हैं? एक तो है एस एस डब्ल्यू यानी साउथ साउथ वेस्ट, और दूसरी है W N W west north west. ठीक है, तो अब इन दो जगहों पर डायरेक्ट टॉयलेट होगा तो कोई ट्रीटमेंट करने की ज़रूरत नहीं है। इन दो जगहों को छोड़कर अगर टॉयलेट कहीं पर भी है, अभी आज के लिए एग्जाम्पल लेना है तो हम लेंगे आग्नेय कोण का। ठीक है, अभी आग्नेय कोण जो है यानी कि साउथ ईस्ट कॉर्नर यहाँ पर, ठीक है, ये एक मैंने यहाँ पर रेक्टेंगल निकाला है, लेकिन आपका घर रेक्टेंगल हो सकता है, स्क्वायर हो सकता है, या दिशाएं थोड़ी सी विदिशा जैसी भी हो सकती है। तो आपको कंपास देखना है सेंटर में रुक के, और जहाँ पर साउथ ईस्ट आएगा तो साउथ ईस्ट जहाँ पर एग्जैक्ट एक्सेस रहेगा वहाँ पे देखना है। अगर टॉयलेट वहाँ पर है या फिर जहाँ का भी रॉन्ग टॉयलेट जहाँ पर रॉन्ग पोजीशन में है वो एग्जैक्ट डायरेक्शन आपको मैप करना है, और उस डायरेक्शन के हिसाब से जो मैं चीज़ें आपको बताऊंगा वो देखकर उसके बाद ही रेमेडी करना है। ठीक है, अभी साउथ ईस्ट के टॉयलेट के लिए बहुत बार कहा जाता है कि यहाँ पर कौन से कलर का टेप यूज़ करना है। ठीक है, जैसे कि रेड कलर का टेप यूज़ करना कहेंगे या कुछ कहेंगे ग्रीन कलर का टेप यूज़ करना है या मेटल का जो है कॉपर स्ट्रिप यूज़ करना है। लेकिन अगर आपका घर प्रॉपर शेप में है, जो आग्नेय दिशा है वो प्रॉपर है, इम्बैलेंस नहीं है, तो आप स्ट्रेट फॉरवर्ड जो रेमेडीज आप सुन रहे हो वो कर सकते हैं। लेकिन बहुत बार क्या होता है कि लोग कहते हैं कि अलग-अलग वीडियो में अलग-अलग कलर का टेप बता रहे हैं। उसमें क्या होता है, अगर आपका साउथ ईस्ट डायरेक्शन जो है वो एक्सटेंडेड है तो आपको कौन से कलर का टेप वहाँ पर लगाना है, क्योंकि उस एक्सटेंशन को भी कम करना पड़ेगा और सेम वे टॉयलेट को भी ट्रीट करना पड़ेगा। तो ये दो कॉम्बिनेशंस का इस्तेमाल करके यहाँ पर आपको रेमेडी करनी पड़ेगी। अगर वैसे ही साउथ ईस्ट में कट है और वहाँ पर टॉयलेट है तो वो ज़्यादा ही उस जोन को आ, कम हो जाता है एनर्जी, ऊपर से ड्रेन आउट भी होता है। तो उसको बढ़ाने के लिए हमें वहाँ पर क्या करना पड़ेगा, हमें जस्ट फॉर एग्जांपल अभी वहाँ पर कट है और वहाँ पर टॉयलेट भी आया है, तो कट होगा तो उसको बढ़ाना होगा। बढ़ाने के लिए क्या करेंगे, हम पेरेंट एलिमेंट यूज़ करेंगे, यानी कि ईस्ट का जो ग्रीन कलर है वो टेप हम वहाँ पर लगा देंगे। ग्रीन टेप लगाने से क्या होगा कि उसको वहाँ पर इन्हांसमेंट मिलेगी, वो जोन, वो एनर्जी आपकी बढ़ने लगेगी। ठीक है, तो इस प्रकार से ये लॉजिक यूज़ करके आपको वहाँ पर मेटल स्ट्रिप या फिर जो कलर एलिमेंट है वो यूज़ करना है। ये तो हो गई एक बात। अभी सेकंड जो है, अभी मैंने आपको क्या बताया, आप नोट करके रखिए कि कलर यूज करना है तो वो जोन कट है, एक्सटेंशन है या फिर वहाँ पर डाउन है, फ्लोर लेवल अप है, ये सब फैक्टर्स देख के आपको कलर एलिमेंट फाइनल करना है या मेटल एलिमेंट। इसके बाद का अभी ये तो मैंने एग्जांपल साउथ ईस्ट बताया, नॉर्थ ईस्ट हो, साउथ वेस्ट हो, नॉर्थ वेस्ट हो, किसी भी दिशा में, गलत दिशा में अगर टॉयलेट है तो उसको ट्रीट करने के लिए ये सभी चीज़ें देखना है। नेक्स्ट रेमेडी लोग क्या करते हैं कि कलर बल्ब यूज करते हैं। ठीक है, अभी हम एग्जाम्पल लेंगे direction south west. Okay, south west में समझिए यहाँ पर किसी ने साउथ वेस्ट के यहाँ पर बल्ब लगा दिया। ये toilet south west, west south west ऐसा है, उसका जो वॉल रहेगा वो शेयर्ड रहेगा। अब यहाँ पर उन्होंने बल्ब लगा दिया, तो वो बल्ब क्या करेगा कि वो पूरा रूम कवर करेगा। जो टॉयलेट रूम रहेगा अगर कंबाइन है, टॉयलेट और बाथरूम अगर कंबाइन है तो वो पूरा रूम कवर करेगा। तो अब ये पूरा रूम अगर कवर कर रहा है तो क्या होगा कि ये इम्पैक्ट कलर का पूरे इस रूम में रहेगा और बल्ब आपका 24 आवर्स रहेगा। रात के टाइम में बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट रहेगा, लेकिन डे टाइम में भी इसका इम्पैक्ट रहेगा येलो कलर का। अगर आपके वॉल वाइट है तो ये इम्पैक्ट दिन भर दिखेगा। तो इसमें क्या होगा कि जो वेस्ट साउथ वेस्ट है, जो सेविंग का डायरेक्शन है, तो वो डायरेक्शन पे इसका इम्पैक्ट होगा। अगर वो ऑलरेडी एक्सटेंडेड है, समझो आपका रेक्टेंगल है और west south west already extension में आ रहा है ग्राफ में देखकर, तो क्या होगा कि इसको ये पेरेंट एलिमेंट का कलर लग के वो और एक्सटेंशन में जाएगा, जो कि अच्छा नहीं है, आपके सेविंग्स में प्रॉब्लम आ सकते हैं। तो ये बल्ब रेमेडी करते वक्त भी आपको चीज़ें ध्यान में रखना है कि वो बल्ब जो है वो कौन से कौन से जोन कवर कर रहा है। अभी समझो यही जो एग्जाम्पल हमने लिया है, इसको क्या करते हैं कि हम ये जो टॉयलेट रूम है इसका डायरेक्शन चेंज कर देंगे। कैसा? इसको समझो इस प्रकार से है टॉयलेट रूम, और अगर यहाँ पर इसमें बल्ब लगा हुआ है टॉयलेट रूम के अंदर, ठीक है, ये यहाँ पे टॉयलेट रूम इस प्रकार से है और यहाँ पर ये बल्ब लगा हुआ है किसी भी कौन से भी कॉर्नर में, सेंटर में। अब ये पूरे रूम में इसका लाइट आ रहा है तो यहाँ पर इसका इम्पैक्ट निगेटिव नहीं होगा, क्योंकि ये जो पूरी डायरेक्शन है साउथ वेस्ट, यहाँ पर येलो कलर ओके है, यहाँ पे इसका निगेटिव इम्पैक्ट नहीं है। तो इस प्रकार से आपको देखना है कि आप कलर बल्ब रेमेडी कर रहे हैं तो वो बल्ब का जो लाइट है वो लाइट कहाँ कहाँ पर जा रहा है, कौन से जोन उसमें कवर हो रहे हैं, ये आपको देखना है। ये दो टाइप हो गए। पहला तो जो कलर टेप है या फिर मेटल स्ट्रिप है, उसको करने से पहले कट, एक्सटेंशन, डाउन, अप क्या क्या है वो सब आपको देखना है, बाद में ही कलर डिसाइड करना है, या फिर किसी वास्तु कंसल्टेंट से आप पूछ सकते हैं। दूसरा, बल्ब अगर आप यूज़ कर रहे हैं कलर रेमेडी के लिए, ज़्यादा करके लोग रेड कलर बल्ब यूज़ करते हैं। रेड कलर अगर आपका ईस्ट की तरफ जा रहा है तो आपके ईस्ट को वो कम करेगा, क्योंकि ईस्ट का जो है ये, ये एलिमेंट अगर हम ईस्ट में डालते हैं यहाँ का, तो वो ईस्ट को कम करेगा। इसलिए आपको ये देखना है कि ये रेड कलर का बल्ब आपका कौन से कौन से जोन कवर कर रहा है। तो टॉयलेट के ये जो रेमेडीज़ है, मेनली यही रेमेडीज़ लोग करते हैं। इसके अलावा जो रेमेडीज़ है, पिरामिड्स के रेमेडी है, वो स्पेसिफिक डायरेक्शन कहाँ पर लगाना है, पोजीशन होता है, तो वो पोजीशन वाइज उसको वही जोन में लगता है। उसके अलावा उसका ज़्यादा इम्पैक्ट वैसे तो नहीं होता है, वो एनर्जीज ब्लॉक करके वहाँ पर रोक देता है। बाद में सी सॉल्ट आप रख सकते हैं, टॉयलेट्स बाथरूम जहाँ पर है वो निगेटिव इम्पैक्ट कम करेंगे। उसका ऐसा कुछ नहीं होता है कि वो कौन से जोन में आ रहा है सी सॉल्ट, वो जहाँ पर भी रहेगा वो निगेटिव एनर्जी को कम करेगा। तो टॉयलेट के रेमेडी करते वक्त ये चीज़ें ध्यान में रखिए, नहीं तो बहुत बड़ा नुकसान हो सकता है। धन्यवाद दोस्तों।